और चित्त माने होता है आनंद। देखो, चित्त और चित्त में फर्क है। कई बार लोग सत्संग के अभाव में समझ नहीं पाते। जैसे ब्रह्म और ब्रह्मा में बहुत फर्क है, केवल मात्रा का फर्क नहीं है। ब्रह्म और ब्रह्मा में जैसे फर्क है, अधिकतर मैं कई बार देखता हूँ पठित लोगों को भी ये न तो उच्चारण में भेद कर पाते न विचार में भेद कर पाते। अब जैसे ये श्लोक बड़ा प्रचलित है, आप लोगों को याद है, गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरु साक्षात परब्रह्म। ये परब्रह्मा नहीं है, परब्रह्म है। ब्रह्म वह तत्व है जिसमें ब्रह्मा और विष्णु शंकर जिसमें कल्पित हैं, अर्थात ब्रह्म की सत्ता में ही ये तीनों सत्तावान हैं। ब्रह्म वह मूल तत्व है। तो ये जो ब्रह्म शब्द है ये ब्रह्मा से अलग है बिल्कुल। ब्रह्मा शब्द केवल एक जगह सत्संग हो रहा था मध्य प्रदेश में, मैं बहुत हंसा। तो वेदांत का प्रवचन था। एक विदुषी देवी ने सात दिन तक किसी उपनिषद पर चर्चा रखी। फिर चर्चा रखने के बाद उन्होंने प्रश्नोत्तर रखा। तो एक बालिका ने प्रश्न पूछा कि आप हमको बताओ ब्रह्म और ब्रह्मा में क्या फ़र्क है, ब्रह्म और ब्रह्मा में क्या फ़र्क है? तो बोले केवल मात्रा का फ़र्क है और कोई फ़र्क नहीं है। तो हमको लगा ये कैसी विचारधारा के चिंतन धारा में लोग बहे। तो मैं निवेदन यही कर रहा था, ऐसे चित्त और चित्त में बहुत फ़र्क है। चित्त तो आपके सबके अंतःकरण में उसका नाम, जो हमारी स्मृतियों को, हमारे ज्ञान को जो स्टोर करता है उसका नाम चित्त है। किंतु जो ज्ञान स्वरूप परमात्मा है उसका नाम चित्त है। उसमें तकार दीर्घ नहीं है, चित्त शब्द का प्रयोग है। तो चित्त और आनंद ये तीन निश्चित रूप से सब में परिपूर्ण है परमात्मा के सब अवतार में। किंतु कोई अवतार सत प्रधान है, कोई अवतार चित्त प्रधान है। जैसे उदाहरण के लिए ध्यान रखना, भगवान राम का अवतार सत प्रधान है, कपिल का, वेदव्यास जी महाराज का, बुद्ध भगवान का, ये हंस भगवान का, ये सब के सब अवतार चित्त प्रधान है। किंतु जो हमारे लाला का अवतार है वो आनंद प्रधान है। हमारे महाराज श्री तो कहते थिरकते हुए आनंद का नाम श्री कृष्ण है, उल्लसित आनंद का नाम श्री कृष्ण है, प्रमुदित आनंद का नाम श्री कृष्ण है।